नमस्कार बहुत स्वागत है आपका शुक्रवार के दिन सर्धा भाओ से मा लख्षमी की पूजा करते हैं तो मा लख्षमी की किरपा द्रिष्टि आप पर बरस्ति है और साथ ही आपके जीवन में कभी भ्यवी धन, मान, समान, सुकक की कमी नहीं होती बरकत होती है मा लक्षमी सुक्रवार के दिन अगर आप उनको परसंद करना चाहते हैं विसे स्क्रिपा पराप करना चाहते हैं तो उनको मनाने के एक सरल उपाए जो आपके जीवन को पूरी तरह से बदल देगा सुक्रवार के दिन मा लक्षमी की अराधना करने का विधान है इस दिन मा लक्षमी की उपासना करने से धन की देवी प्रसंद होती हैं और आर्थिक परिसानी को भी दूर करती हैं जीवन में धन, संपदा, खुसियां लक्षमी जी की अराधना से आसानी से प्राप्त हो जाता सुख्रवार के दिन कुछ विशेष उपाय किये जाए्ए तो मा nouveau trapsatics सिगृ प्रसंद होती है और आपके जीवन कि समस्त पृषानियों को दूर करती हैं तो do जानते हैं कैसे आप मा लक्ष्मी को प्रसंद करें क्योंकि मालक्ष्मी को प्रशन करना उतना भी आसान नहीं है देखिए अगर ऐसा माननेता है कि कनक धारा इस्तरोत वैसे अगर आप नास्तिक नहीं है तब आप मेरी बात को जरूर समझेंगे कनक धारा इस्तरोत का पाठ अगर लगातार तीन साल तक किये जाएं तो तीन कीलो स्वर्न के इतना आपको धन मिलता है और ये कटु सकते हैं तो तीन साल लगातार अगर कर सकें तो अच्छी बात अब आप सोचिएगा आज आपने पढ़ा आज ही आपको धन मिल जाए वैसा नहीं है धीरे धीरे जीवन में सुख बढ़ने लगता है धन आने लगता है वैसे तो धन और एस्वरे से जुड़ी हुई है मालक्ष्मी और एक खास उपाय मालक्ष्मी को परशन न करता है वैसे सुक्रवार के दिन एक बात हमेशा ही याद रखिएगा मालक्ष्मी को इत्र गुलाब की जरूर अरपित करें आप चाहें तो अपनी उंगली पर लगा कर उनके चर्णों पर लगाईए और फिर अपनी कलाई में या कंठ में लगा लें पूरे दिन खुसियों से और धन की मुस्किलें कम होती चले जाएंगी दूसरी बात सुक्रवार के दिन मालक्ष्मी को सफेद मिठाई का या मिस्री का भोग जरूर लगाईए और पूरे परिवार के साथ प्रेम से खाईए क्योंकि सफेद वस्तू मालक्ष्मी को सबसे ज़्यादा प्री है और साथ साथ ही जब आप उनको भोग लगाईएगा तो तुलसी का पत्तमत लगाईएगा भोग में क्योंकि आपको नहीं लगाना चाहिए और साथ ही सुक्रवार के दिन पती पतनी कभी भी जगडा ना करें वरना लंबे खिचेंगे यह जगड़े और जल्दी जगड़े नहीं धन प्राप्ती के लिए सुक्रवार के दिन बहुत सिंपल सा प्रियोग भी आप कर सकते हैं और यह प्रियोग आप सुक्रवार की रात में कीजेगा एक लाल रंग का छोटा सा कपड़ा ले लें उसमें एक लॉंग रखकर मालक्षमी के चर्णों में रखें इसको बांध कर आप सुरक्षित रख लें अपने धन के अस्थान पर तो आपके धन को किसी का नजर नहीं लगता है और दिन दूनी रात चोगुनी धन बढ़ता चला जाता है वैसे तो धन प्राप्ती के लिए सुक्रवार का दिन सप्ता के सातों दिन में सर्फ्रेश्ट है और मालक्षमी से जुड़ा हुआ एक छोटा सा प्रियोग आप इस दिन कर सकते हैं जब आप मालक्षमी को कि आप पूजा करें अगर आपके पास गुलाब की पंखुरी हो तो गुलाब की पंखुरी पर अगर दो लॉंग रखकर अरपीत करें और बाद में इस लॉंग को प्रसाद के बहुत पसंद है और जब भी आप चावल उनको अरपीत करें किसी तरह का कोई उपाए करें तो चावल को आप पहले सही अच्छे से चुनकर रख लें क्योंकि फुटा फुटा हुआ चावल आप उनको नहीं अरपीत कर सकते नहीं तो आपको उतने फल पूजा के नहीं मिल तो मा लक्षमी सदा प्रसंद न रहती है इस बात को आपने गौर किया होगा उनकी जितनी भी तस्वीर है आप कुरोधित नहीं देखेंगे क्योंकि सुक्रवार के दिन जो भक्त मा लक्षमी की पूजा करते हैं संसार में कुछ भी ऐसा नहीं जो उनको प्रात ना हो अब ग् घर में जो महिलाएं हैं घर की वो प्रेम बरसाती हैं घर में घर को घर बनाती हैं तो घर की जो लक्षमी है उनका हमेशा आदर करें और उनकी अनुपस्तिती में घर में जगड़े लड़ाई कलह कलेस निरासा जैसी भाबनाएं होती हैं जैसे लगेंगी घर काटने को लिए इस दिन चोटे चोटे प्रियोग किये जाते हैं तो चलिए अब हम आपको प्रियोग बताते हैं सुक्रवार के दिन जब भी घर से निकले तो दही खाकर निकले कहा जाता है आपके सभी कारे पुर्ण होते हैं आपके कारे फल देते हैं अगर पती-पत्नी में बहुत ज नमक जो होता है सफेद नमक वो अपने बेड रूम में एक काच के बरतन में रख दें हर सफता चेंज करें चाहें तो दो चार लॉंग भी रख दें लेकिन इस नमक को ढखिएगा मत ओपिन रहेगा इस दें नकात्मक उरजाएं समाप्त होंगी आप लोगों में प्रेम सफेद पूस्प्र डाल कर चले जाए प्रेम से पीपल के नीचे डाल दे मालक्षमी से अगरह करे कि आप हमारे साथ हमारे घर चलिए फिर देखिए कैसे मालक्षमी की किर्पावरस्ती है इस दिन लौंगी लैंची के परियोग किये जाते हैं जीवन की मुस्किनों से बाहर निकलने के लिए तो सुक्रवार की रात एक छोटा सा परियोग आपके घर परिवार में धन, धान, सुख, सम्रिद्धी सब भर देगा कैसे आईए जानते हैं बिस्तार से देखिए सबसे पहली बात तो आपको लाल कपड़ा वाला उपाय तो आपको करी लेना है लेकिन देखिए जो धन संपत्ती भगवार नहीं है लेकिन अगर हम आज कल के जमाने में धन के बिना ब्यक्ति को सम्मान भी नहीं मिलता और छोटी-छोटी चीजों के लिए भटकना पड़ता है लेकिन ये भी सच है कि मा लक्षमी चंजला होती है एक जगह पर टिकती ही नहीं अब आप चाहते हैं कि धन आसानी से आए आपके पास आता रहे तो ऐसा वर्णन है समुद्र मंथन से पहले सभी देवता धन भी हीन हो गए थे और समुद्र मंथन के दौरान जब मा लक्षमी प्रकट होती है तो देवराज इंद्र ने मा लक्षमी की अस्तुती की इस से खुस होकर मा लक्षमी ने देवराज इंद्र को बरदान दिया और वो ऐस्वरयवान हो गए लेकिन देखे सुकरवार के दिन जब आपके घर की साफ सफाई हो जाती है जब आप अस्टनान वेगेरा कर लें उसके बाद भी यह प्रियोग कर सकते हैं अस्टनान करने के पहले भी कर सकते हैं कोई भी कर सकता है क्या करेंगे एक पातर में जल ले लें कोई भी बरतन में ले लें इसमें एक चुत की हल्दी डाल दें अब इस हल्दी को घोल लें पू हम आपसे विदा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें और कमेंट में हरहर महादेब चरू लिखे धनिवाद हम फिर मिलेंगे